नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ओमिक्रोन से बचाव को लेकर cm hemant Soren ने दिए निर्देश। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कोरोना संक्रमण की स्थिति व नए वेरिएंट ओमिक्रोन से बचाव को लेकर की जा रही तैयारियों को लेकर स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की। इस दौरान उन्होंने कहा कि कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन के संभावित खतरे को मद्देनजर रखते हुए हर स्तर पर अलर्ट रहे। कोरोना संक्रमण का नया वेरिएंट झारखंड में पैर नहीं पसार सके, इसके लिए पूरी तैयारी रखें। कोरोना प्रोटोकॉल का हर हाल में पालन हो, इसे सुनिश्चित करें। कोविड वैक्सीनेशन कार्य में तेजी लाए। कोरोना संक्रमण से बचने का कारगर उपाय सिर्फ और सिर्फ टीकाकरण ही है। बता दें, cm hemant Soren ने कहा कि झारखंड में 18 वर्ष से ऊपर के सभी लोगों का शत प्रतिशत टीकाकरण कार्य सुनिश्चित हो, यह राज्य सरकार का लक्ष्य है। 20 जनवरी 2022 तक शत प्रतिशत टीकाकरण कार्य के लक्ष्य को पूरा करे। झारखंड में 12 दिसंबर के बाद से ठंड बढ़ेगी और विभिन्न जिलों में अभी चल रहे न्यूनतम तापमान में आने वाले 24 घंटे में 2 से 4 डिग्री सेल्सियस की गिरावट आएगी। मौसम में हो रहे बदलाव के बीच पश्चिमी विक्षोभ के असर से हिमालयी क्षेत्र में आने वाले दिन में बारिश और बर्फबारी संभव है। वहां बारिश और बर्फबारी के बाद सर्द हवा का बहाव झारखंड की ओर शुरू होगा। इसके बाद यहां कनकनी बढ़ेगी और आमजन दिन में भी ठंड महसूस करेंगे। दसवीं बारहवीं की परीक्षा को लेकर जैक की तैयारी। राज्य में अगले साल मार्च अप्रैल तक मैट्रिक और इंटरमीडिएट के सात लाख परीक्षार्थियों की दो बार परीक्षा होनी है। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल अब तक फर्स्ट टर्म की परीक्षा का भी टाइम टेबल जारी नहीं कर सका है। कोविड नाइन्टीन के कारण राज्य में वर्ष 2022 की मैट्रिक और इंटर की परीक्षा दो चरणों में लेने का निर्णय लिया गया है। परीक्षा को लेकर शिक्षा विभाग ने सितंबर में दिशा निर्देश जारी किया था। प्रथम चरण की परीक्षा पंद्रह दिसंबर के बीच व दूसरे चरण की परीक्षा मार्च अप्रैल में ले लेने की बात कही गई थी। बता दें, विभाग ने जैक को भी इस संबंध में पत्र भेजा था, पर अब पहले टर्म की परीक्षा का भी प्रोग्राम जारी नहीं हो सका है। राज्य के लगभग सात लाख विद्यार्थी परीक्षा की तिथि घोषित होने का इंतजार कर रहे हैं। बेटियों के जन्म पर झारखंड सरकार देगी बेबी किट। राज्य सरकार ने बालिका शिशुओं की देखभाल के लिए उनके माता-पिता को बेबी किट देने का निर्णय लिया है। बता दें, बेबी किट में शिशुओं की देखभाल के लिए सोलह प्रकार की सामग्री शामिल होगी। यह योजना राज्य में शिशु मृत्यु दर कम करने व लिंगानुपात बढ़ाने के उद्देश्य से लागू की जा रही है।
स्वास्थ्य विभाग ने चालू वित्त वर्ष में इस योजना के लिए पाँच करोड़ रुपए की राशि स्वीकृत कर दी है। बता दें, राज्य की तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस नवजात बच्चियों को मार्च से बेबी किट योजना का लाभ देने का लक्ष्य रखा गया है। इसके लिए जिलों के लक्ष्य तय कर दिए गए हैं। प्रत्येक बेबी किट में शिशुओं के लिए दो ड्रेस, छः नैपकिन, एक बेड, एक डिजिटल थर्मामीटर, मच्छरदानी, कंबल, प्लास्टिक मैट, शैम्पू, तेल, तौलिया, नेल क्लिपर आदि शामिल हैं। झारखंड के 500 पैक्स और लैंप्स को सरकार देगी दो दो लाख रुपए। राज्य सरकार ने झारखंड में कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के अंतर्गत पंचायत स्तर पर किसानों से सीधे जुड़कर कार्य करने वाले लैप्स पैक्स को आत्मनिर्भर बनाने की कोशिश शुरू की है। बता दें, इस कड़ी में राज्य के 500 पैक्स और लैप्स को दो दो लाख रुपए की कार्यशील पूंजी उपलब्ध कराने की योजना का गुरुवार को कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल ने शुभारंभ किया। इस मौके पर मंत्री ने सांकेतिक रूप से कुछ संस्थाओं को कार्यशील पूंजी का चेक भी सौंपा। बता दें, अगले एक माह में सभी चयनित 500 पैक्स व लैप्स के बीच दो दो लाख की कार्यशील पूंजी का वितरण कर दिया जाएगा। पारा शिक्षकों के लिए पाँच लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा। राज्य सरकार समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत छियासठ हजार पारा शिक्षकों को पाँच लाख रुपए तक का सामूहिक व स्वास्थ्य बीमा कराएगी। बता दें, झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने इसे लेकर बीमा कंपनी के चयन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। बीमा के माध्यम से पारा शिक्षकों को रिटायरमेंट बेनिफिट की भी सुविधा मिलेगी। बता दें, छियासठ हजार पारा शिक्षकों के अलावा बीआरपी, सीआरपी तथा कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों एवं अन्य कर्मियों का भी सामूहिक व स्वास्थ्य बीमा कराया जाएगा। ग्यारह और 12 दिसंबर को पाँच जिलों में होगी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा। राज्य के सरकारी व गैर सरकारी नर्सिंग संस्थानों में दाखिला के लिए नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 11-12 दिसंबर को होगी। बता दें, कंप्यूटर बेस्ड यह परीक्षा राज्य के पाँच जिला मुख्यालयों में बनाए गए केंद्र पर होंगी। इनमें रांची, जमशेदपुर, दुमका, धनबाद तथा डाल्टनगंज शामिल हैं। बता दें, झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद द्वारा आयोजित की जाने वाली इस प्रवेश परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन भरने वाले अभ्यर्थी मंगलवार से प्रवेश पत्र परिषद की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेंगे। झारखंड के बहादुर जवान अब पलक झपकते बचाएंगे आपकी जान। झारखंड में अब कहीं भी कोई आपदा आती है तो इसके लिए केंद्र की ओर देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बता दें, झारखंड का अपना राज्य आपदा मोचन बल सशक्त होने जा रहा है। यहाँ झारखंड सशस्त्र बल की विभिन्न बटालियनों से चयनित तिरसठ जवानों ने छह सप्ताह का अपना बेसिक प्रशिक्षण एक दिन पहले ही पूरा कर लिया है। बता दें, अब इन्हें एडवांस कोर्स कराया जाएगा ताकि ये हर तरह किसी भी तरह की आपदा से निपटने को लेकर सक्षम हो सके।
राज्य में सबसे ज़्यादा सड़क हादसे व नदी तालाबों में डूबने की घटनाएं होती है और उसे ध्यान में रखकर ही राज्य आपदा मोचन बल के जवानों को तैयार किया जा रहा है ताकि वे बेहतर तरीके से अपने कार्य को अंजाम दे सकें। दो हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल की दर से धान खरीदेगी सरकार। राज्य में किसानों से धान की खरीद और बदले में आसानी से भुगतान का रास्ता साफ हो गया है। बता दें, सरकार ने वित्त वर्ष 2020-21 में अब तक का सर्वाधिक 8 लाख मीट्रिक टन धान खरीद का लक्ष्य रखा है। धान खरीद के इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए पंद्रह सौ बावन करोड़ रुपए का कर्ज लेने के प्रस्ताव पर गुरुवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की मुहर लग गई है। बता दें, तय किया गया है कि किसानों से दो हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल की दर से सामान्य ग्रेड और दो हज़ार सत्तर रुपये प्रति क्विंटल की दर से ए ग्रेड श्रेणी का धान खरीदा जाएगा। झारखंड में कोरोना के 16 नए केस मिले हैं, जबकि 23 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 133 है। भारत में चौरानवे सौ उन्नीस नए केस मिले हैं, जबकि बयासी सौ इक्यावन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चौरानवे हज़ार चार सौ नवासी है। झारखंड में बच्चों को बीमारियों से बचाने के लिए तेजी से चला टीकाकरण अभियान। देश के पिछड़े राज्यों में शुमार देश के सबसे अमीर राज्य झारखंड में स्वास्थ्य मानकों पर कई मामलों में सुधार आया है। बता दें, शिशुओं के टीकाकरण की बात करें तो इस मामले में गांवों ने शहरों को पीछे छोड़ दिया है। ये हम नहीं बल्कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे पाँच के नतीजे बता रहे हैं। बता दें, वर्ष 2020-21 में दो चरणों में कराए गए इस सर्वे में नतीजे बताते हैं कि झारखंड में वर्ष 2015-16 की तुलना में वर्ष 2020-21 में बच्चों के वैक्सीनेशन में 6.7 फीसदी वृद्धि दर्ज की गई है। हेमंत सरकार की दूसरी वर्षगांठ की तैयारियां तेज। झारखंड की Hemant Soren सरकार की दूसरी वर्षगांठ की तैयारियां तेज हो गई है। बता दें, इस अवसर पर विभिन्न योजनाओं का शिलान्यास व उद्घाटन तथा लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण किया जाएगा। इस कार्यक्रम की तैयारी को लेकर बुधवार को रांची के डीडीसी विशाल सागर की अध्यक्षता में बैठक आयोजित की गई। उप विकास आयुक्त विशाल सागर ने कहा कि राज्य सरकार के दो वर्ष पूर्ण होने पर राज्य स्तरीय तथा जिला स्तरीय कार्यक्रम का आयोजन कर आम नागरिकों के बीच सरकार द्वारा चलाई गई कल्याणकारी योजनाओं के लाभुकों के बीच विभिन्न विभागों द्वारा परिसंपत्ति एवं ऋण तथा अनुदान का वितरण किया जाएगा। आपको बता दें कि 29 दिसंबर को सरकार के दो वर्ष पूरे हो रहे हैं। झारखंड सहकारी संघ का हुआ गठन। राज्य में कृषि एवं वनोपज की खरीद बिक्री को ठेकेदारी प्रथा से मुक्त करने के लिए सहकारिता विभाग ने सिद्धू कान्हू कृषि एवं वनोपज राज्य सहकारी संघ लिमिटेड का गठन किया है। बता दें, यह संघ राज्य में धान, गेहूं, सब्जी, फल, ला, इमली, कोदो, कुटकी, सरगुजा, चिरौंजी नट, चिरौंता, आंवला, महुआ, करंज, हरे बहेर, रेशम, तसर का उत्पादन, संकलन, प्रसंस्करण, अनुसंधान तथा विकास की विभिन्न गतिविधियों को सहकारी आधार पर संगठित करेगा। कोरोना से मृत लोगों के परिजनों को मुआवजे के लिए ऐसे करें आवेदन। झारखंड में कोरोना से मृत लोगों के परिजनों को राज्य सरकार पचास पचास हजार रुपये देगी। यह जानकारी बुधवार को स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने दी। उन्होंने बताया कि राज्य में जितने भी लोगों की मौत कोरोना से हुई है, उनके परिजनों को राज्य सरकार की ओर से पचास पचास हजार रुपये का अनुदान दिया जाएगा। इस मद की राशि जिलों को दे दी गई है। सरकार की ओर से कुल पच्चीस करोड़ छियासठ लाख पचास हजार रुपये जिलों को आवंटित कर दिए गए हैं। स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि परिजनों द्वारा अनुदान का दावा पेश करने के लिए स्वास्थ्य विभाग द्वारा पोर्टल भी तैयार किया गया है। जिन लोगों को ऑनलाइन आवेदन देने में परेशानी होगी, वह संबंधित क्षेत्र के सीओ के यहाँ भी आवेदन दे सकते हैं। निवेश को बढ़ावा देने के लिए बनेगा झारखंड इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एक्ट। झारखंड में निवेश को बढ़ावा देने के लिए झारखंड इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एक्ट 2021 का प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है। बता दें, उद्योग विभाग इस प्रस्ताव को अंतिम रूप दे रहा है। इसमें झारखंड में नए उद्योगों को स्थापित करने, उद्योग नीति के तहत उद्योगों का लाभ देने, निवेश को बढ़ावा देने और रोजगार सृजन पर जोर दिया गया है। शीतकालीन सत्र में प्रस्ताव को लाने की संभावना है। कुरुमगढ़ थाना भवन उड़ाने के बाद फिर हमला। झारखंड के गुमला जिले के चैनपुर प्रखंड के कुरुमगढ़ थाना क्षेत्र में पुलिस व नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई। नक्सली संगठन भाकपा माओवादी ने हमला कर एक बार फिर पुलिस को कड़ी चुनौती दी है। बता दें, पुलिस नक्सली मुठभेड़ के बाद भाकपा माओवादी की धरपकड़ के लिए पुलिस सर्च अभियान चला रही है। इसमें किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। गुमला एसपी ने इसकी पुष्टि की है। आपको बता दें कि पिछले 25 नवंबर की रात गुमला जिले के चैनपुर प्रखंड स्थित कुरुमगढ़ थाना के नए भवन को नक्सलियों ने विस्फोट कर उड़ाया था। सैफ अंडर 19 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप में झारखंड की पाँच खिलाड़ी। बांग्लादेश में 13 दिसंबर से आयोजित होने वाली सैफ अंडर 19 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप के लिए भारत की 24 सदस्यीय टीम की घोषणा कर दी गई है। भारतीय टीम में झारखंड की पाँच खिलाड़ी को शामिल किया गया है। इसमें रांची की डिफेंडर अष्टम उरांव, गुमला की पूर्णिमा कुमारी। झारखंड सरकार ने जारी की नए वर्ष 2022 की छुट्टी की सूची। झारखंड सरकार ने राज्य कर्मचारियों के लिए 34 दिनों की छुट्टी की सूची जारी की गई है। इसमें 14 अलग अलग तिथियों पर अवकाश एनआई एक्ट के तहत दी गई है। वहीं 14 अन्य तिथियों पर कार्यपालक आदेश के तहत छुट्टी प्रदान की गई है। इसके अलावा एक दिन बैंक लेखा वार्षिक बंदी के तहत अवकाश तय किया गया है।
धान खरीद के लिए पंद्रह सौ बावन करोड़ रुपए की ऋण लेगी सरकार। राज्य कैबिनेट ने धान की खरीदी के लिए असैनिक आपूर्ति निगम को पंद्रह सौ बावन करोड़ रुपए ऋण लेने की स्वीकृति प्रदान कर दी है। यह ऋण स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और बैंक ऑफ इंडिया से प्राप्त किया जा सकेगा। सरकार पहले ही तय कर चुकी है कि किसानों से प्राप्त धान के एवज में आधी राशि एडवांस में दी जाएगी और आधी राशि तीन महीने के अंदर। बता दें, पंद्रह दिसंबर से धान खरीदारी शुरू होगी और इसके लिए पिछली बार से दो लाख टन अधिक धान खरीदने का निर्णय लिया गया है। झारखंड में भी मॉब लिंचिंग के दोषियों को मिलेगी मौत की सजा। झारखंड सरकार उन्मादी भीड़ की हिंसा, मॉब लिंचिंग के खिलाफ सख्त कानून बनाने जा रही है। बता दें, इसके लिए प्रिवेंशन ऑफ लिंचिंग बिल का ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया है। इसमें झारखंड विधानसभा में 16 दिसंबर से 22 दिसंबर तक चलने वाले शीतकालीन सत्र में पेश किया जा सकेगा। बिल में उन्मादी हिंसा के दोषियों को कड़ी सजा दिए जाने की व्यवस्था है। दोष सिद्ध होने पर उन्हें सश्रम उम्र कैद से लेकर फांसी तक की सजा सुनाई जा सकती है। 404 करोड़ की लागत से बनेगी झारखंड में छह सड़कें। राज्य में छह सड़कों का चौड़ीकरण और मजबूतीकरण किया जाएगा। पथ निर्माण विभाग के इन प्रस्तावों पर राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक में गुरुवार को मुहर लगा दी गई है। बता दें, छह सड़कों की कुल लंबाई लगभग 170 किलोमीटर है। इन सड़कों के पुनर्निर्माण पर करीब 404 करोड़ रुपए खर्च होंगे। धन्यवाद।